हाँ जम आपको बताने वाल हैं कि कैसे आप अपने sound की problem को YouTube पे solve कर सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको यह turn check करना होगा कि आपका volume button turn off तो नहीं है अगर volume button turn off है तो उसको turn on कर लिजे volume button off का वीडियो में इस तरह से दिखता है और अगर आपके device में sound setting है तो उसको set कर लिजे sound setting set करने के लिए आप जब जाईएगा तो आपको यहां पर sound setting मिलेगी जिसमें आपको sound को कहां तक वो set है उसको देखीजे किते percent set है और driver proper install है कि नहीं है sound setting set करने के बाद आप browser को restart करियो और अपनी problem को solve कर लिए अब अगर आपका sound setting करने के बाद भी आपका sound नहीं सुनाई दे रहा है तो आप उसके बाद आप setting में जाए chrome की और setting में जा करके आप अपने browser में extension को download कर लिजे कहां से download करिएगा chrome web store से जब आप extension को install करिएगा तो volume master 1.6.4 आपको मिलेगा जो आपके sound को 600% तक boost कर सकता है अब आपका sound क्यों नहीं सुनाई देता है उसका reason है कि आपकी system requirement जो होती है आपकी to watch video on YouTube you must have updated browser आपके पास updated browser होना चाहिए Google Chrome, Firefox, MSS, Safari और Outra में से कोई भी हो सकता है और internet connection कम से कम 500 kbps का होना चाहिए Movies and TV show requirement Movies और TV show की क्या requirement है उसके लिए भी internet browser वो चारो होने चाहिए Plus windows 7 से उपर का window होना चाहिए और MS Mac है तो 10.7 होना चाहिए U12 है तो 10 plus होना चाहिए और internet connection कम से कम 1 NBTS होना चाहिए तब आपका जो video गो प्रापर दिखाई देगा और सुनाई देगा It can help to close other step browser and program while streaming your video It may also help to hardwire your internet connection instead of using a wireless network connection अब आपको यहाँ पर अपने browser में किस resolution पे कितने NBTS आपका जरूत पड़ेगी वो बता रहा है तो 4K के लिए 20 Mbps SD 1080p के लिए 5 million bit per second SD 720p के लिए 2.5 million bit per second SD 480p के लिए 1.1 million bit per second internet speed SD 360p के लिए 0.7 Mbps कम से कम होना चाहिए तब आपका वीडियो जो है प्रोपर दिखेगा और सुनाई देगा Thing to note, playback in HD is unavailable for streaming on the web browser except for Safari for HD streaming only You can also stream in HD using one of the supported device listed here अभी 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 इसको supported device में कौनकर से हम दिखाएंगे Sometime you can buy or rent a HD-USD version of video on device और browser that doesn't support HD-USD तो वो कह रहे हैं के बल सफारी ऐसा है जो streaming के लिए HD को support करता हो और सारी चीजी नहीं support करता है अब यह कह रहे हैं यहां से आप device देखें जो support करते हैं तो device में 4HD, what is UHD यह सारी चीजें वो बता रहा है आप यहां से जाकर detail में इसको पढ़के समल भीजेगा और किस किस phone पे और किस पे किस पे क्या quality देगा और किस version को यूज करेगा यह सारा देखे, mobile का भी आपको यहां पे बता रहा है तो यहां से जाकर के आप अच्छे से इसको पढ़िए और समझे कि आपका कौन सा mobile है और कौन सा setting आप करिएगा तो आपको अच्छे से काम करेगा और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप कमेंट में लेकिएगा हम सारी setting एक जगा एकटी करके आप लोगों को device-wise बता देगे HD means high definition है UHD means ultra high definition है और इस तरह से आप यहां पर setting कर पाईएगा यह लेके यहां cast दिया हुए न और यहां पर और ती चीज़े भी नहीं तो यहां से setting जब आप कर लिएगा तो हो जाएगा अब setting में हमने आपको बता दिया कि कैसे extension में जाकर के आप कर लीजिए अब हम लोग चलते है volume master को कैसे use करेंगे यह देखना है तो volume master में जाकर के हम लोग setting करेंगे इस video की इस video में थोड़ी सी volume slow है तो उसको setting हम कैसे करेंगे यहां पर extension में जाएगे यह volume master use करेंगे volume master देखे 600 तक बढ़ सकता है इसमें हमारी by default setting होती है 100% तक होती है तो उसको हम 600% तक बढ़ा सकते हैं 300, 400, 500, 600 तक इस method से बढ़ा सकते हैं तो इस तरह से आप अपने video का volume बढ़ा करके उसको सुन सकते हैं तो मेरे खायल से आपकी problem solve हो गई होगी हमने volume को इसको बढ़ा दिया और आपको थोड़ा से सुना दिया इसमें 600% पे तो शारी यह video का volume बढ़ जाएगा और आप किसी के भी video का जिसका low volume आप उसको high volume पे सुन पादियेगा और अगर आपको डिटेल में हर device mostly device की information चाहिए होगी कि कितने Mbps पे हम internet ले कितने का resolution set करें और कितने frame per second set करें कि वीडियो अच्छे से upload हो और आपका काम वीडियो लोग अच्छे से देखाए और मेरा वीडियो में क्या चीज आपको पसंद आरही है क्या नहीं आरही है और क्या टॉपिक प्या आपको वीडियो चाहिए तक्यू झाहिए